हेलो दोस्तो मैं आतुल प्रताथ सिंग प्रावी टेस्टू बेबी सेंटर में सेनियर काउंसलर हूँ आज मैं आपको बताने जा रहा हूँ कि बचे हुए भोड से दोसरी आईरेस की प्रक्तिरिया कराने में कितना खर्चा आता है यानि कि frozen embryo transfer FET procedure अगर होता है तो कितना खर्चा आता है frozen embryo transfer का मतलब यह होता है कि आपके बचे हुए भूर से दोबारा IVF का procedure करना है तो खर्चा बहुत कम आता है बचे हुए भूर से IVF का procedure करने में हार्मोनल इंजेक्शन नहीं लगते हैं, ओवन पिक अप नहीं होता है, ट्रांसफर का प्रोसेस होता है, एंब्रियो को ट्रांसफर किया जाता है, जिसका खर्चा आता है 65,000 रुपए, बच्चे के व्रोड से FET प्रोसेजर का खर्चा 65,000 रुपए आता है, थैंक यू दोस् है, झाजica के थाज़ एंदिकces प्रोसेजर के फिर्ता है Caption का से FET प्रोसेजिए का लग Def कROCम से Kजए यूर कर एंदिएक्ट क mental